Munmun Dutta हुई गिरफ्तार। चार घंटे तक चली एक्ट्रेस से पूछताछ। इंक्वायरी के बाद एक्ट्रेस को मिली जमानत। टीवी के पॉपुलर सीरियल Taarak Mehta Ka Ooltah Chashmaah में बबीता जी का किरदार निभाने वाली एक्ट्रेस मुनमुन से जुड़ी बड़ी खबर सामने आई है। वो सोमवार को हरियाणा के हांसी थाने पहुंची और पंजाब एवं हरियाणा हाईकोर्ट के आदेश के मुताबिक डीएसपी विनोद शंकर के सामने पेश हुई। उनके खिलाफ दलित समाज पर टिप्पणी करने के मामले में एससी एसटी एक्ट के तहत केस दर्ज हुआ था। पुलिस ने उन्हें गिरफ्तार किया, फिर उनसे चार घंटे तक पूछताछ हुई और इसके बाद उन्हें जमानत पर छोड़ दिया गया। आपको बता दें, मुनमुन ने पिछले साल यूट्यूब पर एक वीडियो शेयर किया था जिसमें उन पर अनुसूचित जाति के खिलाफ अपमानजनक टिप्पणी करने का आरोप लगा था। इसके बाद हांसी में मुकदमा दर्ज करवाया गया था। हालांकि इस वीडियो पर बवाल बढ़ने के बाद मुनमुन ने माफी भी मांगी थी। उन्होंने सोशल मीडिया पर पोस्ट शेयर किया था और कहा था कि उन्हें इस शब्द के बारे में जानकारी नहीं थी और उन्होंने अनजाने में इसे बोल दिया था। वेल, क्या कहना है आपका इस पूरी खबर को लेकर, बताइए हमें कमेंट सेक्शन में। And also do like, follow and subscribe to Telly Masala on Facebook, Instagram and YouTube.